राजद के प्रदेश अध्यक्ष रहे Jagdanand Singh ने इस्तीफा दिया। उसके बाद उनका इस्तीफा स्वीकार कर लिया गया। स्वीकार करने के बाद अब राजद का नया प्रदेश अध्यक्ष कौन होगा, इसकी तलाश शुरू की गई। बता दें आपको कि दिल्ली में दो दिनों तक महाअधिवेशन चल रहा था राजद का, जिसमें पार्टी को किस तरीके से मजबूत करना है, आगामी होने वाले चुनाव में किस तरीके से पार्टी प्रखर रूप से अपनी राजनीति पकड़ बनाएगी, इसकी भी मंत्र जो है वो राजद कार्यकर्ताओं को दी जा रही थी। कयास ये लगाए जा रहे थे कि इस बैठक में Jagdanand Singh जो हैं, जो प्रदेश अध्यक्ष उस वक्त तक थे राजद के, वो शामिल होंगे, लेकिन Jagdanand Singh उस बैठक में, उस महाअधिवेशन में शामिल नहीं हुए। हालांकि उनके बेटे सुधाकर सिंह जो थे वो उस महाअधिवेशन में शामिल हुए थे, लेकिन Jagdanand Singh शामिल नहीं हुए। ऐसे में नाराजगी Jagdanand Singh की स्पष्ट रूप से झलक रही थी। उसके बाद जब लगातार सवाल किया गया तेजस्वी यादव से, तो उन्होंने कहा कि नाराजगी है तो हम मनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन राजद के प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh नहीं माने, उन्होंने इस्तीफा दिया और अब लालू प्रसाद यादव ने राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष को अपना आशीर्वाद दे दिया है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव बीते दिनों अपना इलाज कराने के लिए सिंगापुर लौटे और लेकिन उससे पहले में उन्होंने राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष के रूप में चेहरे को जो है उन्होंने अपना आशीर्वाद दे दिया है और मुहर लगा दी है। हालांकि पहले इस रेस में जो थे अब्दुल बारी सिद्दीकी थे, श्याम रजक थे, लेकिन अब जो है राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष shivchandra ram जो है उनको बनाया गया है, यानी कि shivchandra ram पर मुहर लगती हुई दिख गई है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव सिंगापुर जाने से पहले में ही उन्होंने आ, उनको बुला करके नाम फाइनल किया, उनको आशीर्वाद दिया shivchandra ram को, और उसके बाद राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष के रूप में shivchandra ram अब देखने के लिए मिलेंगे। आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष Jagdanand Singh की नाराजगी बेटे सुधाकर सिंह को के इस्तीफे को लेकर के थी। सुधाकर सिंह लगातार नीतीश कुमार के ऊपर में हमले कर रहे थे और लगातार बातें ये कह रहे थे कि आ, हर कृषि विभाग में बहुत भ्रष्टाचार है, चोरी होती है, सरकार इस पर प्रमुखता से ध्यान दे, अगर नहीं ध्यान देती है तो फिर हम अपने स्तर से कार्रवाई करेंगे। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि कई विभागों में ऐसी चोरियां होती हैं, कई विभागों में भ्रष्ट अधिकारी बैठे हुए हैं, लेकिन बावजूद इसके सरकार कुछ नहीं करती है, इसलिए जो है हर विभाग बदनाम हो जाता है। लगातार नीतीश कुमार के ऊपर में वो हमले करते दिख रहे थे और इसी क्रम में नीतीश कुमार ने भी उनसे बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन बाद में इस्तीफा जो है सुधाकर सिंह ने दे दिया और इस इस्तीफे का स्वीकार खुद उनके पिता Jagdanand Singh के द्वारा कराया गया। उसके बाद तेजस्वी यादव को पत्र भेजा गया। इसी बात को लेकर के Jagdanand Singh नाराज चल रहे थे पिछले कई दिनों से। हालांकि कई लोगों ने उनको मनाने की भी कोशिश की, लेकिन Jagdanand Singh नहीं माने और नहीं मानने के बावजूद उन्होंने अपना प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया और अब राजद के नए प्रदेश अध्यक्ष जो हैं shivchandra ram बनाए जा सकते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहिए the Bihar top. बहुत बहुत धन्यवाद।